Hello welcome back to my YouTube channel guys. आज हम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। मेरे कमेंट सेक्शन में मैंने देखा बहुत से सारे कमेंट एक ही चीज़ पे आए हुए हैं, भैया मैंने मैं एट्थ पास हूँ, भैया मैं टेंथ पास हूँ, मैंने ट्वेल्थ नहीं की हुई, ना मेरे बैंड आ रहे हैं। तो मैंने इन सभी चीज़ों को देखा यूट्यूब पे कि ये जनरल प्रॉब्लम हो रही है हर किसी की। जब मैंने उन कमेंट्स को पढ़ा तो मेरे को लगा कि मेरे को इस टॉपिक पे वीडियो बनानी चाहिए। अगर आपके ना आपके बैंड आ रहे हैं, ना आपकी क्वालिफिकेशन, आप एट्थ पास हैं, आप टेंथ पास हैं, डजेंट मैटर, फिर भी आप ऑस्ट्रेलिया आ सकते हैं। जी हाँ, तो अब ऑस्ट्रेलिया आप लोग आएंगे कैसे, उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपका जो पार्टनर है आपको स्पाउस वीज़ा के लिए ट्राई करना होगा। अब मेनली क्वेश्चन मेरे से क्या पूछा जाता है, सर मेरा पार्टनर एजुकेटेड है, मेरे पार्टनर बैंड भी ले लेगा, सब कुछ हो जाएगा, बट मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं तो आठवीं फेल हूँ, मैं तो दसवीं फेल हूँ। भाई डजेंट मैटर, आप आठवीं फेल हैं, दसवीं फेल हैं, डजेंट मैटर। आपका पार्टनर का क्या एजुकेशन बैकग्राउंड है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, उसके ielts या PTE में कितने बैंड है, ये सब कुछ इमिग्रेशन देखेगी, ना कि आपका बैकग्राउंड। चाहे आप आठवीं भी फेल ना होते तो भी आपका वीज़ा आ जाएगा। बस मैटर करता है आपके पार्टनर का बैकग्राउंड। आपका अगर पार्टनर एजुकेटेड है आपका वीज़ा ईजिली आ जाएगा। पर अब इसमें बात आ जाती है कि हम किन किन चीज़ों का ध्यान रखें अपनी वीज़ा की फ़ाइल को प्रोसेस करवाने में। इसमें भी आपके वीज़ा रिजेक्ट होने के चांसेस हो सकते हैं अगर जो मैं चार स्टेप आपको बताने वाला हूं, अगर आप उन चार स्टेप को फॉलो नहीं करते। पहला स्टेप क्या है? पहले स्टेप में जो आपका अकाउंट है उस अकाउंट से मान लो आप आपके स्पाउस के बेस पे अपनी फाइल लगवा रहे हो, तो एक मैरिज को हम जेन्युइन कैसे प्रूव करेंगे? पहले पॉइंट में आपको आपके पार्टनर के अकाउंट में रेगुलर ट्रांजैक्शन करनी है। मान लो आपने कभी पाँच सौ रुपये भेज दिए, हज़ार रुपये भेज दिए, दो हज़ार रुपये भेज दिए, इससे क्या होएगा, जब आपकी स्पाउस की फाइल लगेगी, जब स्पाउस की फाइल में आपके फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जब उसमें आपके अकाउंट की ट्रांजैक्शन आपके पार्टनर की अकाउंट की ट्रांजैक्शन से मैच होएगी दोनों ट्रांजैक्शन, तो उससे ये प्रूव होएगा कि ये जेन्युइन मैरिज। अब ऐसे तो कोई किसी को रेगुलरली पैसे भेज नहीं नहीं, पाँच सौ भेज रहा है, दो हज़ार भेज रहा है, कोई पार्टनर ही अपने पार्टनर को भेजेगा ना। तो इस चीज़ को ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एविडेंस काउंट करते हैं कि आपका रिलेशन जेन्युइन है, तो आप इस बिहाफ पे अपनी फाइल इमिग्रेशन में लॉन्च कर सकते हैं। अब दूसरा पॉइंट किसकी हमें ध्यान रखना है ज़्यादातर, दूसरे पॉइंट में आ जाते हैं हमारे मैरिज का सर्टिफिकेट, जो ऑनलाइन रजिस्टर हो और जिस पे बार कोड हो, जिसको स्कैन करके डायरेक्ट वो इंडिया की ऑफिशियल मैरिज वेबसाइट पे जाके चेक कर सके कि आपका सर्टिफिकेट जेन्युइन है। तो अब हम बात कर लेते हैं थर्ड पॉइंट के बारे में। थर्ड पॉइंट क्या है? थर्ड पॉइंट में आपके एविडेंस, अभी आपने शादी कर ली, आपकी शादी की तो तस्वीरें हैं, शादी की तस्वीरें तो आजकल फ़ोटोशॉप भी हो जाती हैं। तो इमिग्रेशन अभी बहुत ज़्यादा क्लेवर हो गया, चालाक हो गया। इमिग्रेशन को चाहिए कि रियल रियल ही लोगों को उनको बुलाने में ना कल दिक्कत थी ना आज दिक्कत है। उनको पार्टनर के एजुकेशन बैकग्राउंड से कुछ लेना नहीं है, उनको लेना है तो मैरिज रियल है कि नहीं। तो शादी की फ़ोटोज़ तो आप लगाओगे ही लगाओगे, शादी की वीडियोस भी आप लगाओगे इमिग्रेशन में फाइल लॉन्च करते हुए। उससे अलग शादी के बाद आप कहाँ कहाँ घूमने गए हैं उसके एविडेंस आपको लगाने हैं। अगर आप कहीं पे भी घूमने गए हैं, मान लो आप शिमला गए हैं, आप जम्मू कश्मीर गए हैं, आप कहीं पे भी गए हैं, वहाँ के आपके एविडेंस होने चाहिए। आप जो लगा रहे हैं वहाँ की आपकी तस्वीरें होनी चाहिए। आपने फ़ोटोज़ तो क्लिक की होंगी। अब ये नहीं है कि हमें मैरिज शो करने के लिए हम सेम सेम ड्रेस में बार बार वही फ़ोटोज़, लोकेशन हम बदल लेते हैं, हम बहुत ज़्यादा चालाक बनते हैं, सेम सेम कपड़ों में हम लोकेशन बदल ली, बट हमारी जो कपड़े हैं वो सेम है, वो हमें बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है। जहाँ भी आप न्यू लोकेशन पे जा रहे हैं अपने न्यू कपड़े डाल के जाएं, ताकि वो उनको ये ना लगे कि इन्होंने सिर्फ एक ही ट्रिप ट्रैवल किया है। उसमें उनको ये लगना चाहिए कि इन्होंने रेगुलरली काफ़ी ट्रिप आपस में ट्रैवल किए हुए हैं। जैसे ही आप लोकेशन बदल रहे हो आपके कपड़े चेंज होने चाहिए उस फोटोज़ में। तो मान लो आपने इंडिया में एक जगह पे आप घूमने गए हैं, पर उस जगह पे ये थोड़ी है एक ही चीज़ है देखने के लिए, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती है। आप पाँच छः जगह विजिट कीजिए जहाँ वहाँ स्पेशलिटी है, ये ये चीज़ यहाँ पे देखने की है, ये ये चीज़ यहाँ पे देखने की है। तो अलग-अलग जगह जाके अलग-अलग कपड़ों में आपकी मेमोरीज़ की फ़ोटोज़ क्लिक करवाइए ताकि आपका केस जेन्युइन बने। अब बात कर लेते हैं हम फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट में हमें किस चीज़ का ध्यान रखना है। ऑस्ट्रेलिया में जब हम फाइल लॉन्च करते हैं उससे पहले हमें इंश्योरेंस करवाना होता है, अपना हेल्थ का इंश्योरेंस। तो अगर आप मान लें आप एक मेल हैं और आप आपकी फीमेल के बिहाफ पे, आपकी वाइफ के बिहाफ पे फाइल लॉन्च कर रहे हैं, तो आपको जो आपकी ट्रांजैक्शन है, आपकी जो मनी की ट्रांजैक्शन है आपकी वाइफ के अकाउंट में से कटनी चाहिए। जो इंश्योरेंस आप लोग ले रहे हैं उससे क्या होएगा, अब जो कोई थर्ड पर्सन है, जो कोई कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के बेस पे आते हैं, वो तो कोई अपने अकाउंट से, पर्सनल अकाउंट से उसके पैसे कटवाने से रहा। तो ये एम्बेसी ने क्या किया है कि वो जैसे एजेंट खुद के खातों से पैसे कटवा लेते थे, सब कुछ फिक्सिंग होती थी, तो उस पॉइंट को इन्होंने पकड़ा है कि जो ये ट्रांजैक्शन है ना वो किसके अकाउंट से हो रही है, इंश्योरेंस की, जो इंश्योरेंस के पैसे कट रहे हैं, अगर वो आपके स्पाउस के अकाउंट से हो रहे हैं तो वो और भी ज़्यादा बेटर है, तो उससे आपका रिलेशनशिप और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है और आपका वीज़ा ईजिली लग जाएगा। तो मेरा यही पर्पस था इस वीडियो को बनाने का। अगर कोई भाई टेंथ फेल है, ट्वेल्थ फेल है, एट्थ फेल है, तो वो भी यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में आ सकता है। तो ये मैंने आपको तरीका बता दिया है। तो I hope आप लोगों के लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप सभी से मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you so much guys.